नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल EXAMgyan mantra में। तो दोस्तों देखो, UPSI 2021 का फर्स्ट फेज़ का पेपर पेपर जो थे कंप्लीट हो चुके हैं। 12 से लेके 17 तारीख तक आपके प्रथम फेज़ के पेपर चले हैं। तो अब एक EXPECTED SAFE SCORE के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि कितना अगर आपका किसके बीच में स्कोर आ रहा है तो आप फिजिकल की यहाँ पे तैयारी स्टार्ट कर दें, ठीक है। और ये फिजिकल के लिए मैं बताने का प्रयास करूँगा कि अगर आपके इतने नंबर हैं तो आप रनिंग ज़रूर अपनी स्टार्ट कर दें, क्योंकि देखिए क्या है, पेपर देके तो बहुत सारे एनालिसिस हम लोगों ने देखे कि चलिए इसका 140 वो बता रहे हैं बच्चे, ये अपना 130 प्लस सही बता रहे हैं, कोई बता रहा है मैंने 180 किए, ठीक है। तो बहुत सारे प्रणाली देखे हम लोगों ने, लेकिन जो आपकी रियल कट ऑफ रहती है या फिर जो अंदाज़ा आपका रियल लगता है वो आपकी जब, ठीक है, आंसर की आती है तभी लग पाता है, क्योंकि पैट में बहुत सारा हू हल्ला था। जिस दिन पैट का एग्ज़ाम हुआ 24 तारीख को, कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा मेरे हिसाब से तो जो अपने 80 से कम बता रहा था, ठीक है। कुछ लोग तो 90 प्लस बता रहे थे, लेकिन ज़्यादातर बच्चे जो थे 80 मेरे सही है, मैं 100 में से 80 करके काट पीट के मेरे 80 बन रहे हैं, यही कह रहे थे। लेकिन जिस दिन आपकी आंसर की आई, जब रिजल्ट आया, तो यही 80 वाले कुछ 50 पे पहुंच गए, कुछ 55 पे पहुंच गए, कुछ 60 पे आ गए, ठीक है, यही 80 वाले, ठीक है। यही दोस्तों देखो, अभी 2 महीने पहले ही आपका U UP double S C P T हुआ है, बच्चे यही थे जिन लोगों ने एसआई का फॉर्म डाला, भैया सभी ने आ, पैट का फॉर्म डाला होगा, ठीक है, सभी ने पैट का पेपर दिया होगा, तो वही बच्चे हैं, बच्चे कुछ अलग से नहीं आए हैं आपके, क्लियर। चलिए तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए EXPECTED CUTOFF के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं कि कितनी आपकी यहाँ पे EXPECTED CUTOFF रह सकती है आपकी रनिंग में फिजिकल के सिलेक्शन के लिए आपकी। उससे पहले दोस्तों मैं एक और चीज़ यहाँ पे ऐड कर दूँ कि जो लोग लेखपाल परीक्षा की अब तैयारी स्टार्ट करना चाहते हैं, जिनका UPSI का पेपर हो चुका है, ठीक है, या फिर अपना पेपर दे के लेखपाल परीक्षा पे भी फोकस करना चाहते हैं, तो चक्षु पब्लिकेशन ने एक बेहतरीन यहाँ पे गाइड निकाली है। आपके पूरे एग्जाम के पैटर्न के अकॉर्डिंग सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कंप्लीट Hindi इसमें है, गणित है, सामान्य ज्ञान आपका पूरा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ग्राम समाज विकास और ग्रामीण जानकारी, और आपका यूपी का नेशनल और पूरा इंटरनेशनल करंट अफेयर पूरा अपडेटेड आपको इस किताब में मिल जाएगा। प्रीवियस का एक इसमें पेपर भी दिया गया है, 1200 से ज़्यादा यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको एमसीक्यू मिल जाएंगे आपकी प्रैक्टिस के लिए। तो दोस्त शानदार किताब है, डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप इस किताब को बाय कर सकते हैं और बेहतरीन तरीके से ऐसा ही आपका एग्जाम देने के बाद अपनी प्रिपरेशन को फिर से स्टार्ट लेखपाल परीक्षा के लिए कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से आप इसको ले सकते हैं।
चलिए तो दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जनरल के कैंडिडेट से, ठीक है। जिन अभ्यर्थियों के 100 से 105 क्वेश्चन यहाँ पे बिल्कुल सही सही बन रहे हैं, दोस्त किसी की मत सुनना, आज से ही अपनी रनिंग स्टार्ट कर दो, फिजिकल में आप क्वालिफाई 100% हो जाओगे, ठीक है। जिन लोगों के 100 से 105 जनरल के बन रहे हैं, बॉयज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, आपका 100% यहाँ पे हो जाएगा। फिजिकल के लिए आप अपनी तैयारी आज से ही स्टार्ट कर देना। ओबीसी के बारे में दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो जिन अभ्यर्थियों के पंचानवे से लेके 100 यहाँ पे क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है, आपको लग रहा है कि लगभग इतने क्वेश्चन तो सही सही हो रहे हैं, भैया आप भी अपनी प्रिपरेशन को, ठीक है, आपकी जो रनिंग है उसको स्टार्ट कर दो, आपका भी यहाँ पे रनिंग के लिए सिलेक्शन हो जाएगा। अब बात करते हैं दो, दोस्तों ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, ठीक है। ईडब्ल्यूएस के बारे में बात करें, ईडब्ल्यूएस के जिन भी अभ्यर्थियों के बानवे प्लस यहाँ पे क्वेश्चन सही हो रहे हैं, आप अपनी फिजिकल की स्टार्ट तैयारी जो है स्टार्ट कर दें दोस्त, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आप कुछ बच्चे कहेंगे कि सर ऐसा है कि ईडब्ल्यूएस की तो ओबीसी बराबर जाएगी। भाई अगर तुलना करो ना आप ईडब्ल्यूएस की तो कैंडिडेट उतने भी नहीं हैं ईडब्ल्यूएस के, ठीक है, जितने कि ओबीसी के कैंडिडेट हैं। और ओबीसी में क्या रहता है, कुछ बच्चे आपकी जनरल में सेलेक्ट हो जाते हैं, सेलेक्ट तो ईडब्ल्यूएस के भी हो जाते हैं, लेकिन हम लोग पर्टिकुलर ईडब्ल्यूएस के बारे में अगर बात करें जो आपकी 900 के आसपास पोस्ट सीटें हैं, ठीक है, तो इनके लिए आपका SAFE SCORE 92 ही है। अगर आपका इतना बन रहा है फिजिकल आप, ठीक है, दे पाएंगे, आप अपने फिजिकल की यहाँ पे, ठीक है, तैयारी स्टार्ट कर दें। पीईटी की आ, जो आपका फिजिकली इफिशियंसी टेस्ट होता है उसकी तैयारी भैया आप स्टार्ट कर दें, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों एससी ऑब्लिक एसटी की, ठीक है। एससी एसटी के कैंडिडेट्स के बारे में बात करें तो भाई अगर आपके 90 प्लस क्वेश्चन यहाँ पे सही सही हो रहे हैं, ठीक है, तो आप अपनी रनिंग स्टार्ट कर दें, दौड़ लगाना स्टार्ट कर दें। और सेम आपका महिलाओं के बारे में अगर हम लोग बात करें, फीमेल कैंडिडेट के भी अगर 90 प्लस क्वेश्चन यहाँ पे सही सही बन रहे हैं, ठीक है, आप भी अपनी रनिंग स्टार्ट कर दें। फिजिकल के लिए आपका यहाँ पे सिलेक्शन 100% हो जाएगा। अब कुछ लोग कहेंगे सर इतना कम भी नहीं जाएगा, बच्चे तो 140 कह रहे हैं, बच्चे तो 130 कह रहे हैं। तो भाई पेपर दे के जो निकलता है वो यही कहता है मैं जो क्वेश्चन करके आया हूँ वो सही हुआ है, ठीक है। उनसे तुम 10 क्वेश्चन पूछ लो कि क्या क्या आया था, तो वो नहीं बता पाएंगे कि ये ये क्वेश्चन आए थे। अब इतना भी नहीं आप घूमते हो पेपर में कि आपके 10 क्वेश्चन याद नहीं रहे। तो भाई यही है, जो लोग अभी 140 130 आपको बता रहे हैं, जब आपका आंसर की आती है तो वही लोग आपके 100 के नीचे आ जाएंगे। देख लेना, ये मुझ पर विश्वास ना हो रहा हो आपको तो जब आपका 2 तारीख को, ठीक है, 2 दिसंबर को ये ख़त्म होगा और उसके बाद जब 7 से 8 दिन में आपकी आंसर की आएगी तब आप ये खुद देख लेना। जो लोग अभी 140 बता रहे हैं वे, वो लोग फिर यही कहेंगे कि अरे अरे अब तो रनिंग में कम से कम 100 वालों को सेलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि उनका खुद 100 आया है।
ठीक है, तो यही है दोस्तों। अब हम लोग बात करें कि रनिंग में लगभग कितने कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे यहाँ पे, तो देखो पिछले बार के बारे में अगर हम लोग बात करें तो लगभग तैंतीस सौ पोस्टों के लिए ग्यारह हज़ार के आसपास कैंडिडेट्स को यहाँ पे सिलेक्ट किया गया था। ग्यारह हज़ार में से दोस्तों लगभग छियासठ सौ कैंडिडेट ने यहाँ पर रनिंग को क्वालिफाई किया था, उसके बाद आपकी ये कट ऑफ बनी थी। ठीक है, छियासठ सौ लगभग कैंडिडेट ने रनिंग को क्वालिफाई किया था, उसके बाद फाइनल जो मेरिट बनी थी वहाँ पे बच्चे लिए गए थे। तो तैंतीस सौ का लगभग तीन गुना ही बच्चे यहाँ पे बुलाए गए थे। तो इस बार भी आपकी पंचानवे सौ चौंतीस वैकेंसी है, ठीक है, इसका तीन गुना कर लो आप तो नहीं कैंडिडेट लगभग तीस हज़ार एक्सपेक्टेड हम लोग मान सकते हैं, इतने तो बुलाए ही जाएंगे। ठीक है, तीस तीस हज़ार के आसपास कैंडिडेट दोस्तों बुलाए जाएंगे। क्लियर। तो कट ऑफ उतनी भी नहीं जाएगी क्योंकि जो आप पेपर में दे के आते हो और बाहर निकलते हो, जब हम लोग एनालिसिस देखते हैं वैसा कुछ सीन रहता नहीं है, कट ऑफ कम ही जाती है एनालिसिस से। ठीक है, और फाइनली तो हम लोग तभी बता पाएंगे जब आपकी आंसर की आएगी। क्लियर। तो दोस्तों रनिंग स्टार्ट कर दें, क्योंकि रनिंग देखो कोई एक दो दिन का काम तो है नहीं कि चलिए आंसर की आई और इन लोगों ने अगर आंसर की देने के बाद, ठीक है, जनवरी में आपकी रनिंग करा ली तो फिर दिक्कत हो जाएगी। अगर आप लोग आंसर की के इंतज़ार में बैठे रहोगे कि चलिए जब आंसर की आएगी उसके बाद रनिंग स्टार्ट करेंगे तो भाई देखिए फिर नहीं हो पाएगा काम। चलिए तो यही कहना था दोस्तों, रनिंग अपनी स्टार्ट कर दें जो लोग इसके आसपास आ रहे हैं, ठीक है, और सिलेक्शन सबका हो जाएगा अगर आप इतने नंबर के आसपास ला रहे हैं आपके एग्जाम में। क्लियर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। Have a great day.